बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। मैं हूँ इज़मा, आप देख रहे हैं ezmafoodsecret। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ भरे हुआ करेले की रेसिपी। भरा हुआ करेला बनाने के मैं आपको चंद टिप्स बताऊँगी। करेले का कड़वापन किस तरीके से ख़त्म किया जाएगा और भरे हुए मसाले को किस तरीके से और मज़े का बनाया जाएगा। रेसिपी को एंड तक लाजमी देखना। जिसके लिए मैंने एक किलो करेला लिया है। करेले को मैंने अच्छी तरीके से वाश कर लिया है। अब इसको हम छुरी की मदद से या इसकी मदद से इस तरीके से इसके छिलके उतार लेंगे। तमाम करेले को हमें इसी तरीके से करना है। इस तरीके से करेले के छिलके उतार लेना है और इसको साइडों से भी कट कर लेना है। बाकी तमाम करेले हमें इस तरीके से कर लेना है। करेले के बीच वाले हिस्से से हमें इस तरीके से कट लगा लेना है। करेले के ऊपर वाले हिस्से से नहीं लगाना, बीच वाले हिस्से से लगाना, वरना मसाला भरते हुए बहुत परेशानी होती है। और इस तरीके से हम चम्मच की मदद से इसके अंदर से बीज निकाल लेंगे या फिर हाथों की मदद से भी आप बीज निकाल सकते हैं। तमाम करेलों को अच्छी तरीके से बीज निकाल लें। अब इसके अंदर इसके कड़वापन दूर करने के लिए हम इस पर नमक लगाएंगे। नमक लगाने से इसका कड़वापन दूर हो जाता है। और इसको हम पानी में बॉईल करेंगे। हमें इसको तकरीबन दस मिनट तक पकाना है। करेले को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। दस मिनट हो चुके हैं। करेले को हमें तकरीबन सत्तर फ़ीसद पकाना है, बिल्कुल सौ फ़ीसद नहीं पकाना है, ताकि हमें इसको ऑयल में भी फ्राई करना है। इस तरीके से तमाम करेले को एक साइड में रख देंगे। करेले के ये छिलके को हमें बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना है। इसके अंदर नमक ऐड करना है, उसको पाँच मिनट छोड़ देना है। फिर इसका पानी को एक साइड में निकाल लेना है। इस तरीके से तमाम करेले का पानी को निकाल लेना है। और करेले की भरा हुआ मसाला बनाने के लिए हमने फोर टेबल स्पून ऑयल लिया है। इसके अंदर जो करेले हमने साइड में रखे थे वो इसके अंदर ऐड करेंगे। करेले का मसाला इससे बहुत ही मज़े का बनता है। मैं आपको ये न्यू तरीके से रेसिपी बता रही हूँ। इस तरीके से बनाएंगे तो सब आपकी तारीफ़ करेंगे। तीन मीडियम साइज़ की प्याज लिए, प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर ली है और इसको तकरीबन नरम मुलायम होने तक पकाएंगे। एक पाव मैंने चिकन लिया है जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। चिकन का मैंने कीमा इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पास पेस्ट, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून कूटा हुआ साबुत धनिया, वन टेबल स्पून नमक। इन तमाम मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर फोर टेबल स्पून के तरह करीब पानी ऐड करेंगे। तीन से चार हरी मिर्च, एक मुट्ठी हरा धनिया। इसको पाँच मिनट तक मज़ीद पकाएंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। अब इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। मसाला ठंडा हो चुका है। अब हम मसाले को करेले के अंदर भरेंगे। इस तरीके से तमाम करेले को भर लेंगे और करेले को बंद करने के लिए धागे से हम इस तरीके से करेले को सी देंगे ताकि इसके अंदर की फिलिंग बाहर ना निकले। इसको बाद धागा लपेट लेना है। इस तरीके से मसाला बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा फ्राई करते वक्त। अब फ्राई करने के लिए एक बर्तन में हम ऑयल लेंगे। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। करेले में ज़्यादा ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि करेले को हमने सत्तर फीसद पका लिया था। अब इसके अंदर करेले ऐड करेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर करेले को पकाएंगे एक साइड से फिर दूसरे साइड तक। तकरीबन ये तमाम प्रोसेस में हमें आठ मिनट लगेंगे और करेला हमारा बिल्कुल मज़े का और अच्छा सा बन के तैयार होएगा। और करेले को हम निकाल के एक साइड में रख देंगे। इसी तरीके से बाकी तमाम करेले को हम फ्राई कर लेंगे। माशाल्लाह से karela ki recipe बहुत ही मज़े की यूनिक टाइप की बनती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना।